जय श्री राम दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे शानदार वीडियो में। दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं the lost lesson के मोस्ट से मोस्ट इंपॉर्टेंट Question Answer को। अब बच्चों मैं बता दूं, यह जो हमारे Question Answer बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और देखिए अब हमारे पास समय नहीं है, तो आप लोग बिल्कुल भी जो है वीडियो को स्किप मत करिएगा, शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। और हमने आप सबके लिए बहुत ही सरल से सरल वर्डों के साथ लिखा हूँ, ताकि अगर इंग्लिश को, अगर कोई बच्चा को इंग्लिश भी नहीं पढ़ने आता, वो भी अगर आज इस वीडियो को देखेगा तो इन Question Answer को जरूर तैयार कर लेना। और बच्चों देख सकते हैं आप सबकी सरलता के लिए हमने जितने भी कर सकते हैं इनके जो है टफ से टफ वर्ड है उनका जो है हमने हिंदी में अनुवाद भी लाया ताकि आपको एक से बेसिक से बेसिक नॉलेज के साथ हमको आपको जो है समझा पाऊँ, एक भी नंबर आपका कहीं पर भी ना जाए। और एक बात ध्यान रखिएगा, Question Answer में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप 30 से 40 नंबर यहाँ से कवर होता है। हर एक कह सकते हैं आपके सेट में 5 7 नंबर का, 8 नंबर का, 4 नंबर के क्वेश्चन में पूछे जाते हैं, तो आप सबके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला यह वीडियो। तो बच्चों देखिए सबसे पहला जो हमारा क्वेश्चन पूछ रहा है कि यह पूछ रहा है कि what did M Hemen say about the French language. तो देखिए सबसे पहले हम समझेंगे कि यार हमारा प्रश्न क्या कर रहा है। अगर हम प्रश्न समझ जाएंगे तो उत्तर यार हम अपने शब्दों में भी सिंपल तरीके से लिख पाएंगे। तो वाट माने होता है क्या, डिड मतलब एम हेमन, यानी एम हेमन जो है से मतलब होता है कहना, अबाउट माने होता है बारे में, द फ्रेंच लैंग्वेज मतलब होता है नहीं, फ्रेंच मतलब होता है फ्रांस का जो है भाषा है फ्रेंच लैंग्वेज के बारे में। तो यानी फ्रेंच लैंग्वेज के बारे में एम हेमन ने क्या कहा, ठीक है। अब भाई देखिए कोई भी अगर भाषा है, कोई भी शब्द है, कोई भी चीज़ अगर है तो उसके बारे में कोई अच्छा ही कहेगा ना, तो ये वही बात यहाँ पर सिंपल सा कहा गया है। देखिए यहाँ पर सिंपल सा हमारा उत्तर है, 2-3 लाइन में सिंपल खत्म। यानी एम हेमन सेड माने होता है कहना, दैट द फ्रेंच लैंग्वेज यानी जो है फ्रेंच लैंग्वेज मतलब जो हमारा भाषा है, वाज द, वाज मतलब होता है था, द मोस्ट ब्यूटीफुल यानी जो है बहुत ही सुंदर, अ, कह सकते हैं लैंग्वेज इन द वर्ल्ड, यानी जो है यह पूरे संसार में, यह जो है पूरे संसार में बहुत ही क्या कह सकते हैं सुंदर लैंग्वेज है कौन, हमारा फ्रेंच लैंग्वेज। तो दोस्तों सिंपल सा जो है हमारे एम हेमन ने यही कहा कि the that the French language was the most beautiful language in the world, यह जो है पूरे संसार में सबसे सुंदर क्या है भाषा है, ठीक है। उसके बाद देखिए उसने क्या कहा, he said that it was the clearest and the most logical language, यानी जो है यह जो है कह, उनका कहने के अनुसार साइड माने कहना कि एम हेमन कह रहा है कि दैट इट मतलब कि इट वाज मतलब जो है यह है द क्लियरेस्ट मतलब होता है एकदम कह सकते हैं कि एकदम साफ सुथरा And the most logical, logical मतलब होता है कि तार्किक क्या है भाषा, यानी सिंपल सा उसने कहा कि यह जो है संसार का सबसे बड़ा मतलब सबसे सुंदर क्या है वर्ड है। और उसी के साथ यह भी कहा कि was the clearest and the most logical language, यानी यह जो एक बहुत ही कह सकते हैं साफ सुंदर के साथ एक तार्किक लैंग्वेज भी है। तो बच्चों देख सकते हैं सिंपल सा हमारा जो है उत्तर आ गया कि एम हेमन ने फ्रेंच लैंग्वेज के बारे में क्या कहा। अब आप लोग समझ गए होंगे और आप अपने शब्दों में भी लिख पाएंगे, ठीक है। अब चलिए हम सेकंड को देखते हैं कि हमारा जो है सेकंड उत्तर क्या कहता है। तो बच्चों देख सकते हैं सेकंड हमारा प्रश्न है कि what did M Hayman say when French reached to the school, यानी देखिए एम हेमन का एक टीचर है, ठीक है। आप एक बात ध्यान रखिएगा कि वाट माने होता है क्या, did M Heyman ने, से मतलब होता है कहना, वेन मतलब होता है जब, फ्रेंच मतलब होता है उनका एक स्टूडेंट है, ठीक है, रिचर्ड मतलब होता है पहुंच जाना, यानी देखिए यानी रिचर्ड मतलब होता है पहुंच गया कहाँ पर, टू द स्कूल, यानी जब उनका जो है शिष्य स्कूल पहुंचा तो एम हेमन जो टीचर साहब थे उन्होंने क्या कहा, ठीक है। अब चलिए उसी को हम सिंपल से यहाँ पे लिख देंगे, बहुत ही सिंपल है कि यानी जब उनका बच्चा स्कूल में पहुंचा तो उन्होंने क्या कहा, ठीक है। तो देखिए, अब देखिए मैं आप सबसे यही कहना चाहूँगा कि मेरे बच्चों आप लोग ध्यान रखिएगा, मैं ऐसे ही जो है हर एक चैप्टर के इंपॉर्टेंट से important question answer को आप सबके लिए ऐसे ही एक एक वर्ड को समझा कर बताऊँ। तो आप सबसे एक ही रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को देखने के बाद हमारे इसी चैनल के वीडियो के पॉपुलर वाले सेक्शन चले जाइए, वहां पर आपको हर एक कह सकते हैं हर एक सब मतलब कि चैप्टर का आपको इंपॉर्टेंट से important question answer मिल जाएगा और वहां से जरूर तैयार कर लेना। तो भैया देखिए सिंपल सा उसने वह यही कहा कि when French मतलब जो है जब फ्रेंच जो है reached to the school, simple सा हम यहाँ पर उठा कर लिख देंगे कि जब वह स्कूल पहुंचा, एम हेमन ने, हमारे जो टीचर साहब ने, एम हेमन ने साहिम यानी उसने देखा, एंड सैड और जो है उसने कहा, सैड माने होता है कहा, वेरी माने होता है बहुत, काइंडली मतलब होता है दयालुता पूर्वक, to go to his place मतलब तुम अपने स्थान पर जाओ, क्विकली मतलब जल्दी, ठीक है। And they had been beginning जो है विदाउट हिम, बिगिनिंग मतलब होता है शुरुआत जो है, और हम जो है तुम्हारे बिना ही क्या करने वाले थे, चैप्टर का शुरुआत करने वाले थे, ठीक है। तो भैया सिंपल सा हमारे टीचर जी ने कहा कि जब फ्रेंच जो है कहाँ पहुंचा स्कूल में, और उसने जो है सिंपल सा एम हेमन जो सा ने जो है देख कर कहा कि भैया सैड मतलब होता है कि कहा, वेरी काइंडली मतलब बहुत ही दयालुतापूर्वक, to go to his place quickly यानी तुम अपने स्थान पर बहुत ही जल्दी जाओ, एंड they had यानी दे मतलब हम जो है बिन बिगिनिंग विदाउट हिम यानी हम जो है तुम्हारे बिना ही क्या करने वाले थे, शुरुआत करने वाले। तो सिंपल सा हमारा उत्तर हो गया कि जो है एम हेमन ने अपने स्टूडेंट यानी फ्रेंच को क्या कहा जब वह स्कूल में पहुंचा, ठीक है। तो बच्चों आपको समझ में आया होगा और मुझे उम्मीद होगा कि आपको समझ में भी आ रहा होगा और आप कमेंट भी कर चुके होंगे कि सर बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही मजा होने वाला है, ठीक है। चलिए हम जो है इसका तीसरा क्वेश्चन देखते हैं, उसमें क्या पूछा गया है।
तो बच्चों देख सकते हैं हमारा तीसरा नंबर क्वेश्चन है। अब आप लोग ये देखकर डर मत जाइएगा, ये खजूर के पेड़ की तरह है, यानी देखने में तो बड़ा है लेकिन इसमें कोनो कर्म लाया कोई भी कर सकते हैं। आपके प्रॉब्लम के लिए कोई भी वर्ड नहीं है, कोई भी आपको दिक्कत नहीं होने वाला, बस आप लोग समझिएगा। यानी यानी कर सकते हैं whom did M Haman blame for, यानी यानी blame for the ignorance in मतलब कि कह सकते हैं कि स्टडीज वाई, यानी जो है हमारे टीचर साहब ने जो है एम हेमन जो है ब्लेम मतलब होता है आरोप लगा रहे हैं, क्या क्या किसका आरोप लगा रहे हैं कि for the ignorance in study मतलब है जो बच्चे लोग क्यों जो है इग्नोर पढ़ाई को क्या कर रहे हैं, इग्नोर कर रहे हैं, यानी उसे अनदेखा कर रहे हैं, क्यों, हमें इसका क्यों का उत्तर देना होगा, क्यों इसका कुछ हमें कारण बताना होगा। बाकी सिंपल सा हमारा ये जो है उत्तर हो जाएगा। तो सिंपल सा बच्चों हम यहाँ पर उत्तर लिखेंगे कि firstly for the ignorance in studies M Haman जो है ब्लेम, यानी सिंपल सा हम यहाँ से पहले लिख देंगे कि फर्स्टली मैं शुरुआत से हम लिख रहे हैं for the ignorance in study, यानी जो है बच्चे का मतलब कि इग्नोरेंस मतलब होता है कि जो पढ़ाई को क्या करें, अनदेखा करें। एम हेमन ब्लेम यानी हमारे टीचर साहब जी ब्लेम लगा रहे हैं कि द स्टूडेंट यानी द मतलब कि द स्टूडेंट मतलब यानी द यानी स्टूडेंट यानी द स्टूडेंट बिकॉज दे यानी दे डिले, यानी जो है हमारे बच्चे जो हैं उनके टीचर मतलब कि जो बच्चे हैं because they delay the studies then he blamed their parents who prefer them to work on a farm और एट द मिल्स, यानी वह जो है एम हेमंत साहब जी ब्लेम लगा रहे हैं कि जो है स्टूडेंट क्यों कर रहे हैं, बिकॉज मतलब होता है क्योंकि दे ब्लेम्ड द स्टूडेंट मतलब कि study then he blamed their parents, यानी उनके जो है माता पिता पर भी लगा रहे हैं कि होम प्रेफर्ड, यानी वह जो है क्या कर रहे हैं, प्रेफर्ड मतलब होता है कि वह उनको क्या कर रहे हैं, काम करने के लिए प्रोत्साहन करें कि then to work on a farm यानी मतलब खेती किसानी में, और एट द मिल्स मतलब होता है कि कारखानों में, and they he blamed himself too, और जो है हमारे टीचर एम हेमंत साहब जी भी जो है खुद को भी क्या कर रहे हैं, ब्लेम लगा रहे हैं फॉर गिविंग देम हॉलीडे, यानी जो है बच्चों को क्या देते हैं, जो हॉलीडे दिए थे उसके कारण जो है वो खुद को भी क्या कर रहे हैं, ब्लेम लगा रहे हैं। तो बच्चों आप लोग समझिए कि वह जो है क्यों ब्लेम लगा रहे हैं कि बच्चे क्यों स्टडी नहीं करें, क्योंकि भैया उनके जो है पेरेंट जो है माता पिता भी क्या कर रहे हैं, उनको क्या कर रहे हैं कि वो प्रेफर जो है काम का क्या कर रहे हैं, प्रेशर दे रहे हैं कि जाओ भैया खेती करो, मिल में काम करो। एंड ही ब्लेम हिमसेल्फ, यानी जो है स्वयं को भी क्या करें, आरोप लगा रहे हैं फॉर गिविंग हिज हॉलीडे, जो उन्होंने क्या किया, छुट्टियां दिया। तो आप लोग समझ गए कि भैया क्यों जो है स्टडी पर बच्चे ध्यान नहीं दे रहे हैं, वही जो है यहाँ पर अहमद साहब ने हमें बता रहे हैं क्यों नहीं ध्यान दे रहे हैं, क्योंकि भैया पेरेंट्स भी काम करवा रहे हैं और उन्होंने भी कुछ जो छुट्टियाँ दी थी उसको भी वो क्या करें, स्वयं पर भी हिमसेल्फ भी क्या करें, ब्लेम लगा रहे हैं। तो सिंपल सा हमारा क्या हो जाएगा उत्तर। अब मुझे मुझे उम्मीद है कि बच्चों आपको जो हमारे ये तीनों उत्तर जरूर समझ में आएगा और आप याद देखिए कमेंट में जरूर बताएगा, क्योंकि हम आप सबके लिए इतनी मेहनत करके इन्हें एक एक शब्द को बताकर, एक एक शब्द आपको एकदम ककहरा की तरह बता कर लिखते हैं, ताकि आप सबको एक एक चीज़ पॉइंट मालूम हो सके और एक भी नंबर ना कटे। तो कमेंट बॉक्स में जरूर मोटिवेट करिएगा, दिल पर दिल दे दीजिएगा, ताकि मैं खुश होकर आप सबके लिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहूं। और हाँ, एक बार जरूर चैनल चेकआउट कर लेना, आपको हर एक सब मतलब हर एक कह सकते हैं चैप्टर का आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिल जाएगा, वहाँ से भी उन्हें तैयार कर लेना। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।